Good morning everyone and welcome back to Daana Paani recipes. बच्चों को सब्जियां खिलाने के लिए कितने जतन करने पड़ते हैं ये सिर्फ एक माँ ही समझ सकती है, स्पेशली अगर वो सब्जियां हों तरोई, टिंडा या फिर lauki. अभी तक तो मैं अपने बच्चों को lauki ये कह के खिलाती थी कि इसका नाम है बॉटल गॉड, यानी ये गॉड की सब्ज़ी है। पर जैसे ही उन्होंने स्पेलिंग सीखी उन्हें गार्ड और गॉड के बीच में डिफरेंस समझ आ गया और उन्होंने सब्ज़ी खाने से साफ मना कर दिया। तो मैंने भी बना डाले lauki के ये टेस्टी मिस्सी परांठे। अब बच्चे ही क्या, उनके पिताजी भी खुशी-खुशी lauki खा लेते हैं। मैंने यहाँ पर आधी lauki ली है, इसे हमें अच्छी तरीके से छील लेना है। छीलने के बाद मैं इसे कट करके इसके अंदर जो मोटे-मोटे बीजे होते हैं उसे भी निकाल कर अलग कर देती हूँ। अगर आपकी lauki कच्ची है और बीजे बहुत ही ज़्यादा छोटे-छोटे हैं तो आप उसे रहने भी दे सकते हैं। lauki को अच्छी तरीके से मैंने वॉश कर लिया है। अब यहाँ पे बोल में मैंने थोड़ा सा पानी लिया है और पानी के अंदर ही हम lauki को ग्रेट करेंगे ताकि lauki हमारी काली ना पड़े और उसका कलर इंटैक्ट रहे। इससे मुझे एक किस्सा याद आया। जब हम लोग छोटे थे तो हमारी मम्मी भी हमें किस किस तरह से बेवकूफ़ बना के सब्जियां खिलाती थी। कभी बोलती थी अरे ये तो कड़ी की बहन है, इसे खा लो, और हम चुपचाप खा लेते थे। पर आजकल के बच्चे बाप रे बाप, वो इतने क्वेश्चंस पूछेंगे आपसे, बहन है तो उसकी एज कितनी है, उसका नाम क्या है, कि आप बोलेंगे भाई मेरे तू रहने दे, मत ही खा। खैर ठीक है, आजकल के ज़माने में बच्चों का थोड़ा स्मार्ट होना तो बनता भी है। तो देखिए lauki को आपको अच्छी तरीके से ग्रेट कर लेना है और इसको जब आप ग्रेट करें तो इसको बिल्कुल बारीक वाली साइड से ग्रेट करिएगा ताकि बच्चों को पता ना चले कि आपने इसमें lauki डाली है। अभी मैंने बॉल में थोड़ा सा गेहूं का आटा लिया है, तो यहाँ पर मैं लगभग डेढ़ बड़ी करछी गेहूं का आटा डाल रही हूँ। अब इसमें प्रोटीन से भरपूर बेसन डाल देंगे, तो एक बड़ी चम्मच मैंने इसमें बेसन डाला है। अब जो lauki हमने ग्रेट करी थी उसे अच्छे से पानी से निचोड़ कर हम इसमें डाल देंगे। अब इसमें डालेंगे हम आधी छोटी चम्मच लाल मिर्च का पाउडर, आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर। अच्छे डाइजेशन के लिए इसमें हम थोड़ी सी अजवाइन डालेंगे क्रश करके। और अब मैं इसमें डालूंगी थोड़े से लहसुन के पत्ते। तो ये लहसुन के पत्ते मार्केट में जितना मिलना मुश्किल है उतना ही ईज़िली ये घर में उग जाते हैं। तो ये लहसुन के पत्ते हमारी सेहत के लिए बहुत ज़्यादा अच्छे होते हैं, तो आप भी इसे घर में लगाएं। मैक्सिमम टेन फिफ्टीन डेज़ में इसमें पत्तियां आ जाती हैं। यहाँ मैं आपको दिखा रही थी कि कैसे वेस्ट आटे का जो बैग होता है उसमें मैंने धनिया उगाया है। खैर बैक टू recipe. अब हम इसमें ये लहसुन के पत्ते कट करके डाल देंगे।
लगभग एक छोटी चम्मच हम इसमें डालेंगे क्रश करके कसूरी मेथी। तो कसूरी मेथी का मिस्सी पराठों में बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है। स्वाद अनुसार इसमें नमक मिला लेंगे। लगभग एक छोटी चम्मच हम इसमें घी डालेंगे। अगर आप बच्चों के लिए बना रहे हैं तो मैं कहूँगी इसमें घी ही डालेगा, अदरवाइज़ आप तेल भी डाल सकते हैं। इन सब चीज़ों को अच्छी तरीके से मिक्स कर कर हम इसका आटा गूंद लेंगे। तो मुझे इसे गूंदने में बिल्कुल भी पानी की ज़रूरत नहीं पड़ी है। अगर आपको थोड़ा बहुत पानी लगता है तो सिर्फ अपने हाथों को गीला करके इसे गूंद लीजिए। गूंदने के बाद सिर्फ पाँच मिनट के लिए इसे ढककर रेस्ट करने के लिए छोड़ दीजिएगा। पाँच मिनट के बाद आटे को निकालकर एक बार और अच्छी तरीके से उसे गूंद लीजिएगा। तो बच्चों की डाइट में lauki शामिल करने का ये एक बहुत ही आसान और अच्छा तरीका है। पराठे को बेलने के बाद मैं उसके ऊपर थोड़े से सफ़ेद तिल स्प्रिंकल कर रही हूँ। तो सफ़ेद तिल में बहुत ज़्यादा कैल्शियम होता है, दूध से भी ज़्यादा। तो जब भी मुझे मौका मिलता है मैं बच्चों की डाइट में थोड़ा-थोड़ा सफ़ेद तिल इंक्लूड करती रहती हूँ। अब थोड़ी देर के लिए लो मीडियम फ्लेम में हम इसे दोनों तरफ से सेक लेंगे। जब उसके ऊपर लाइट ब्राउन स्पॉट्स आने लगे उस समय हम दोनों साइड पे घी या तेल जो भी आप प्रेफर करते हैं लगाएंगे और इसको सेक लेंगे। इन टेस्टी और क्रिस्पी परांठों को आप सर्व करिए बटर और दही के साथ। देखिएगा बच्चे इसे मना कर ही नहीं पाएंगे। अगर आपको मेरी recipe पसंद आई है तो इसे एक लाइक ज़रूर दीजिएगा। अपना फीडबैक मुझसे प्लीज़ ज़रूर शेयर करिएगा और ऐसी ढेर सारी हेल्दी और टेस्टी रेसिपीज़ के लिए प्लीज़ सब्सक्राइब करें Daana Paani recipes. Thank you for watching this channel. Bye.